एक रात सपने में मैं एक औरत की मौत देखी। अगले दिन जब रात को हम न्यूज़ देख रहे थे तो उस औरत की मौत ठीक वैसे ही हुई थी जैसे मैंने सपने में देखा था। डर से मैं पसीना पसीना हो गई। यह सिलसिला चलता रहा। मैं जो सपना देखती थी उसे रोकने की कोशिश भी की, पर वह सच होकर ही रहता था। एक बार मैंने अपने पति को सपने में किसी औरत के साथ देखा तो मेरे सिर पर आसमान टूट पड़ा। पर ससुराल में जो आखिरी खौफनाक सपना देखा उसे रोकने के चक्कर में मेरी इज्जत। मेरा नाम मानसी है, मैं 22 साल की हूँ। मेरी शादी नमन से हुई। हम दिल्ली में रहते हैं। मेरा ससुराल बहुत ही अच्छा है। नमन माँ बाप के इकलौते बेटे हैं। मेरे सास ससुर मुझे रानी की तरह रखते हैं। शादी के साल भर बाद मैं प्रेग्नेंट हो गई और 3 महीने के अंदर मेरा बच्चा खराब हो गया। मैं अंदर ही अंदर बहुत टूट गई। जब मैं रात को सो रही थी, मैंने सपने में देखा कि एक औरत का अपने पति से झगड़ा हो रहा था। अचानक उसका पति उसे मारने लगा। किसी भारी चीज से उस आदमी ने अपने पत्नी को मारा और वह मर गई। सपना टूटते ही मैं डर से पसीना पसीना हो गई। अगले दिन मैं रोजमर्रा के काम में लगी हुई थी और सपना की बात धीरे धीरे मेरे दिमाग से निकल गया। रात को जब हम न्यूज़ देखने लगे, न्यूज़ में उसी औरत को दिखाया और उसकी मौत उसी तरह से हुई थी जैसे मैंने देखा था। न्यूज़ देखते ही मैं डर से अपने कमरे में आ गई। मुझे लगा मैंने जो सपने में देखा वह कैसे सच हो गया। डर के मारे किसी को यह बात बता भी नहीं पा रही थी। मेरे पति कमरे में आकर पूछा, क्या हुआ, कमरे में क्यों चली आई? मैंने कहा, कुछ नहीं, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है।
उसी रात फिर से मैंने एक सपना देखा। एक लड़का बिल्डिंग के ऊपर से छलांग लगाकर आत्महत्या कर रहा है। मैं बहुत ही परेशान हो गई। मुझे लगा इस तरह के सपने मुझे क्यों आते हैं। बस मैं प्रार्थना कर रही थी कि यह सपना सच ना हो। लेकिन अगले दिन जब हम न्यूज़ देख रहे थे, मैं बिल्कुल ही चौंक गई। मेरे होश उड़ गए और मैं कांपने लगी। न्यूज़ में वही लड़का था, उसी तरह से आत्महत्या किया था, वही चेहरा, वही जगह। एक नहीं, ऐसा दो दो बार हो रहा है। मेरे घर वालों ने मेरा हाल देखकर पूछा, क्या बात है मानसी? मैं उन लोगों को सारी बात बता दी। वह लोग यह सुनकर दंग रह गए। किसी तरह से मैं खाना खाकर सो गई। मेरी सास ने कहा, सोने से पहले भगवान का नाम लेकर सो। मैं भगवान से प्रार्थना की और सो गई। अगली रात मैंने देखा एक लड़की अपने पापा के साथ स्कूटर से स्कूल जा रही थी। वो एक कार ने उन्हें टक्कर मार दी और लड़की को अस्पताल लेकर जा रहे थे। मेरी नींद टूट गई। आज मेरे पति भी जाग गए। मेरे पति उठकर पूछा, क्या हुआ, फिर से कोई सपना देखा क्या? मैंने उन्हें अपने सपने के बारे में बताया और वह जगह भी बताया जहां मैंने एक्सीडेंट होते हुए देखा था। मेरे पति ने कहा, ठीक है, कल सुबह ही हम वहां चलेंगे और इस एक्सीडेंट को होने से रोक लेंगे। मैं और मेरे पति सुबह उठकर वहां पहुंचे तो देखा लोगों की भीड़ इकट्ठा हो रखी थी।
एक लड़की का एक्सीडेंट हो गया है और उसे अस्पताल लेकर जा रहे हैं। उसके पिता को हल्की चोट आई है। मैंने कहा, यही लड़की है जिसका सपना देखा था। हम इस एक्सीडेंट को नहीं रोक पाए। उदास मन से हम दोनों घर आ गए। उस वक्त मुझे यह नहीं पता था कि मेरा सपना मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से नरक बनाकर रख देगी। उस गंदगी में पहुंच जाऊंगी जहां पर जाने का मैंने सपने में भी नहीं सोचा था। इतने अच्छे परिवार में मेरी शादी हुई थी और मेरी ज़िंदगी। अगली रात मैं सो रही थी, फिर से मुझे एक सपना आया, पर इस बार किसी की मौत का सपना नहीं था। मैंने देखा मेरे पति के ऑफिस में शनिवार को वीकेंड पार्टी है। पार्टी में उन लोगों ने एक हॉल बुक करवाया है। मेरे पति किसी औरत के साथ डांस कर रहे हैं। अचानक दोनों हंसते हंसते किसी कमरे में चले गए। उसके बाद मैंने जो देखा उसे देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। वह दोनों एक दूसरे के साथ। मेरे पति शादीशुदा होकर मुझे धोखा दे रहे हैं। अभी एक साल ही हुआ है हमारी शादी को और उनका मन भर गया। कब से चल रहा है ये सब मेरे पीठ पीछे। हम दोनों का लव मैरिज हुआ है। मेरे पति और मैं एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। हमें प्यार हो गया। मेरे पति की जॉब लगते ही हमने शादी कर ली। मेरे पति मुझसे बहुत प्यार करते हैं, हमेशा मुझे सपोर्ट किया करते हैं। उस वक्त वह सपना बीच में ही टूट गया। सपना टूटते ही मेरे आंखों से आंसू आ गए। यह क्या सपना देख लिया मैंने? मेरे सपने सच हो रहे हैं। कहीं यह सपना भी तो नहीं। नहीं, मैं यह सपना सच नहीं होने दूंगी। सुबह ऑफिस जाने से पहले मेरे पति ने मुझसे कहा, इस शनिवार हमारे ऑफिस में एक पार्टी है। यह सुनते ही मेरा दिल जोरों से धड़क उठा। मुझे पहले से ही मालूम चल गया था कि शनिवार को पार्टी है। इसका मतलब यह है कि सपना पूरा होने वाला है। इस बार मैं इसे रोक कर ही रहूंगी। कल शुक्रवार है, यानी मेरे पास अभी भी टाइम है मेरे पति को इस पार्टी में जाने से रोकने के लिए। मेरे पति जैसे ही ऑफिस से आए, मैं उन्हें मनाने लगी कि शनिवार चलो ना, कहीं बाहर चलते हैं। उन्होंने कहा, देखो हमारे ऑफिस में पार्टी है और सारे स्टाफ जा रहे हैं, मेरा भी जाना ज़रूरी है। मैंने अपने पति से कहा, मैं यह शनिवार तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ, अगर तुम्हारे ऑफिस में पार्टी है तो मुझे भी अपने साथ लेकर चलो। उन्होंने कहा, मैं तुम्हें नहीं ले जा सकता, यह स्टाफ की पार्टी है और किसी की भी बीवी या पति नहीं आ रहे हैं, तो मैं तुम्हें कैसे ले जाऊँ, बात को समझो। पर मैं उन्हें मनाती ही रही। शनिवार का दिन आ गया। सुबह से ही मैं बहुत उदास थी। मैंने कहा, देखो मैं सुबह 6 बजे तुम्हारे ऑफिस में लेने आऊँगी, कोई ना कोई बहाना बनाकर तुम पार्टी टाल देना। मेरे पति जो पार्टी में जाना चाहते थे, मेरी बात सुनकर कहा, ठीक है, अगर तुम आ जाओगी तो मैं टालने की कोशिश करूँगा। शाम को 5 बजते ही मैंने अपने पति की ऑफिस में जाने के लिए कैब बुक कर ली। थोड़ी देर इंतज़ार के बाद कैब वाले ने कैब कैंसिल कर दी। मैं बार बार बुक करती रही और कैब वाले बार बार कैब कैंसिल करते रहे। मेरे पति के ऑफिस का रास्ता आधे घंटे का था। मुझे हर हाल में 5:30 तक निकलना था, पर मुझे कैब नहीं मिल रही थी। आखिर 5:30 बजे मैं घर से निकली। मैंने सोचा मैं ऑटो पकड़कर ही चली जाऊंगी, पर ऑटो भी नहीं मिल रही थी। आखिर मुझे एक ऑटो वाला मिला। मैंने उसे ऑफिस का पता देते हुए कहा कि चलो यहाँ जल्दी लेकर। रास्ते में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक थी, जब मैं घड़ी देखा 6:10 बज चुके थे और ऑफिस पहुंचने में 15 मिनट का रास्ता था। तभी उसकी ऑटो बीच में ही ख़राब हो गई। उसने कहा, मैडम मेरी ऑटो ख़राब हो गई है, अब नहीं चलेगी, आप किसी और ऑटो या बस पकड़कर चले जाओ। पर मेरी किस्मत, रास्ते में मुझे कुछ भी नहीं मिल रही थी। मैं चलने लगी। आखिर बस स्टैंड तक पहुंचने के बाद मुझे बस मिली। जब मैं पति के ऑफिस तक पहुंची तो 6:45 हो चुके थे। मैं दौड़ते हुए अंदर आई। गार्ड ने मुझसे पूछा, मैडम किसी से मिलना है? मैंने कहा, मुझे नमन से मिलना है थर्ड फ्लोर में। उसने कहा, काफ़ी लोग आज जा चुके हैं क्योंकि कोई पार्टी है, फिर भी आप जाकर देख लीजिए, शायद वह मिल जाए। जब मैं उनके ऑफिस पहुंची, मैंने देखा वहां कोई भी स्टाफ नहीं है। तभी एक चपरासी मेरे पास आकर बोला, मैडम किससे मिलना है? मैंने कहा, मुझे नमन से मिलना है। उन्होंने कहा, सर तो जा चुके हैं, आज ऑफिस की पार्टी है ना, सब स्टाफ वहीं पर है मैम। मैं तुरंत ही लिफ्ट पकड़कर नीचे उतर गई। भले ही मेरे पति ने ना बताया हो कि पार्टी कहाँ है, पर मुझे पता है क्योंकि मैंने सपने में उसी जगह को देखा है। मैं वहाँ पहुँच गई। 8 बज चुके थे। जैसे ही मैं अंदर घुसी, लोग मेरी तरफ मुड़ मुड़ कर देखने लगे। एक लेडी मेरे पास आकर कही, मैडम यहाँ ऑफिस की पार्टी चल रही है। मैंने कहा, मैं नमन की वाइफ हूँ। उसने कहा, अच्छा अच्छा, सर शायद वॉशरूम गए हैं। मुझे लगा शायद मैं सही समय में पहुँच गई हूँ। मैं वॉशरूम की तरफ भागी, पर वॉशरूम में कोई भी नहीं था। सामने एक कमरा था। यह कमरा तो मैंने सपने में देखा था। उसी कमरे में मेरे पति उस औरत के साथ। मैं दौड़ती हुई उस कमरे तक पहुंची। कमरे का दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। जैसे ही मैं अंदर घुसी, मैंने वही देखा जो मैंने सपने में देखा था। मेरे पति उस औरत के साथ अय्यासी कर रहे थे। उसे देखते ही मैंने चिल्लाया, नमन। मेरे पति घबरा कर उठ गए। उसने मुझे देखते ही कहा, तुम यहाँ? मैंने कहा, तुम मेरे पीठ पीछे यहाँ यह सब कर रहे हो। मेरे आंखों से आंसू आ गए। मैं वहाँ से तुरंत ही निकल गई। हॉल के बाहर निकलकर मैं रोने लगी। एक ही पल में मेरी ज़िंदगी पूरी तरह उलट पुलट हो गई। सच में ही मेरे पति ने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया। मुझे अब समझ नहीं आ रहा था कि मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं। अगर मैं अपने मायके जाऊं तो माँ बाप से क्या कहूँगी। तभी मेरे पति कपड़े पहनकर मेरे पीछे पीछे आए। उसने कहा, मानसी मुझे माफ़ कर दो, तुमने जो कुछ भी देखा वह बस शराब के नशे में हो गया। मैं तुम्हें दुख या तकलीफ नहीं देना चाहता था। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैंने कहा, मैं तुम्हें पार्टी में जाने से मना कर रही थी ना, तुमसे मैंने कहा था कि मेरा इंतज़ार करना, मैं तुम्हारे ऑफिस आऊँगी तुम्हें लेने के लिए। मैं तुम्हारे ऑफिस आई थी, वहाँ से पता चला कि तुम पार्टी के लिए निकल गए हो। मेरे पति ने कहा, तुम्हें कैसे पता चला कि पार्टी यहाँ पर है? मैंने तो तुम्हें बताया ही नहीं। मैंने कहा, मैं तुम्हारी यह घिनौनी हरकत 2 दिन पहले ही सपने में देख चुकी हूँ। यही वजह थी कि मैं तुम्हें रोकना चाहती थी, पर शायद ऊपर वाला भी यही चाहता है कि मैं तुम्हारे साथ ना रहूँ। ना जाने तुमने मेरे साथ कितनी बार धोखा किया है। मेरे पति ने मेरा हाथ पकड़ लिया, कहा, मानसी घर चलो, हम कल इस बारे में बात करेंगे। हम घर आ गए। मैं बहुत रो रही थी तो मेरी सास ने कहा, बेटा क्या हुआ है? मैंने अपने सास ससुर को सारी बातें बताई। मेरी सास मुझे समझाने लगी, बेटा जो हुआ उसे भूल जाओ, एक नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करो। अभी अभी तुम दोनों की शादी हुई है, शायद नशे में मेरे बेटे से गलती हो गई।
उस रात के लिए मैं घर पर रुक गई, पर मेरी आंखों में बार बार आंसू आ रहे थे। मैं इस धोखे से बहुत ज़्यादा टूट गई थी। कब मुझे नींद आ गई पता ही नहीं चला। फिर मैंने एक सपना देखा। इस बार मैंने देखा मैं एक चाकू से अपने पति को मार रही हूँ और वह मेरी वार से मर गए। मैं घबरा कर उठ गई। मेरे पूरे बदन पसीने से तरबतर हो गया। मेरे आंखों के सामने अंधेरा छा गया। भले ही मेरे पति ने मेरे साथ धोखा किया हो, पर मैं उन्हें जान से मारने के बारे में सोच भी नहीं सकती। ज़्यादा से ज़्यादा मैं उन्हें तलाक दे दूंगी, पर मेरा सपना हर हाल में सच होकर ही रहता है। उसे रोकने का कोई उपाय नहीं है, यह मैं समझ चुकी थी। अब एक ही रास्ता था कि मैं यहाँ से हमेशा हमेशा के लिए कहीं चली जाऊँ। अगर मैं यहाँ रही तो शायद मेरे पति मुझे बार बार धोखा देंगे और एक दिन शायद मैं उन्हें मारने के लिए मजबूर हो जाऊँ। जो भी हो, मैं सपने को किसी भी हाल में सच होने नहीं दे सकती, क्योंकि किसी को मारने का मतलब होता मैं बाकी ज़िंदगी जेल में बिताऊंगी। अगले दिन मेरे पति उठकर मुझसे माफ़ी मांगने लगे और मुझे समझाने लगे कि मैं यहाँ रुक जाऊँ, और मेरी सास ससुर भी मुझे मनाने लगे। पर अब अपने पति के साथ रुकने का मतलब यही होता कि मैं उन्हें चाकू से मार देती, पर मैं ऐसे गुम हो जाऊंगी जैसे मेरा कोई वजूद कभी था ही नहीं। दोपहर को जब मेरे पति ऑफिस में थे और मेरे सास ससुर अपने कमरे में सो रहे थे, मैंने अपने कुछ कपड़े और कैश लेकर घर से निकल गई। ना ही मैंने कोई मोबाइल लिया, ना ही कोई सोना दाना और ना ही कोई ATM card या क्रेडिट कार्ड। वहाँ से निकलकर सीधे बस पकड़कर मैं रेलवे स्टेशन पहुंची। मैं मुंबई जाने के लिए जनरल क्लास की टिकट ली। रिजर्वेशन करने से उनको पता लग जाता कि मैं कहाँ गई हूँ। मैं उनके पीछे अब कोई छाप नहीं छोड़ना चाहती। मुंबई पहुँचने के बाद मैं स्टेशन से बाहर निकली और वहीं बैठ गई। सबको बिना बताए पति से दूर तो आ गई थी, पर मुझे अब यह नहीं पता था कि मैं अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारूंगी। मेरे पति ने मेरे साथ जो कुछ भी किया वह सोचकर मैं रोने लगी। तभी दो आदमी मेरे पास आए। बड़े प्यार से उन्होंने मुझसे कहा, बहन क्यों रो रही हो? यह शहर सही नहीं है। तुम यहाँ इस तरह रोओगी तो गलत लोगों के हाथों में पड़ सकती हो। मैंने कहा, दरअसल मैं यहाँ पहली बार आई हूँ और मुझे काम की ज़रूरत है। उन्होंने कहा, बहन इतनी छोटी सी बात के लिए रो रही हो? हम यहाँ काफ़ी सालों से रहते हैं, तो हम तुम्हें कुछ काम दिलवा देंगे। यह शहर ठीक नहीं है, तुम्हें यहाँ संभल कर रहना होगा। मैंने कहा, अगर आपने मुझे कुछ काम दिला दिया तो बहुत मेहरबानी होगी, क्योंकि मेरे पास रहने के लिए घर है ना कोई काम। उन लोगों ने कहा, चलिए हमारे साथ, मेरी एक दीदी है, मैं आपको उसके पास लेकर जाऊंगा, वह आपकी मदद करेंगी। मुझे पता नहीं था कि मैं किस खतरे में पैर रखने जा रही हूँ। वह लोग मुझे अजीब सी जगह में लेकर गए। वहाँ जाते ही मेरा दिल जोरों से धड़कने लगा। मुझे लगा यह सही नहीं है। अजीब अजीब औरत थी यहाँ पर। तभी मेरे सामने एक औरत आई। उसने कहा, मेरा नाम गंगूबाई है, तुम्हें काम चाहिए ना? तुम्हें काम और रहने के लिए जगह दोनों ही मैं दिला दूंगी। उसने मुझे रहने के लिए एक कमरा दिया, पर पता नहीं मेरा दिल बहुत ही घबरा रहा था। मुझे लग रहा था यह जगह सही नहीं है। जब रात हुई तो गंगूबाई ने मुझे बुलाया। उन्होंने कहा, यह तुम्हारे पहले कस्टमर है, आज रात तुम्हें इन्हें खुश करना है। मैंने कहा, मैं यह काम नहीं कर सकती। वह हंसने लगी, कही अब गंगूबाई के कोठे में तुम आ चुकी हो, अब तुम्हें हर रात कस्टमर को खुश करना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं यहाँ एक पल भी नहीं रुकूंगी, मैं एक अच्छे घर की औरत हूँ, मैं अभी के अभी यहाँ से जा रही हूँ। गंगूबाई ने मुझे पकड़ लिया और एक जोरदार तमाचा मारा। उसके आदमी पकड़ कर मुझे कमरे में लेकर गए। उसके बाद एक साल तक मैं इस नरक में जी रही हूँ। अब मुझे वह सपने नहीं आते क्योंकि रात को मैं सोती ही नहीं हूँ। रात को कस्टमर रोज ही आते हैं। एक साल के दौरान मैं अपने पति से कितनी नफरत की मैं बता नहीं सकती। अपने पति के इस धोखे की वजह से मैं इस नरक में आकर फंस गई और एक सपना की वजह से आज मैं यहाँ हूँ। यह सब मेरे साथ ही क्यों? रात को गंगूबाई ने मुझे बुलाकर कहा, आज एक खास कस्टमर को तुम्हें खुश करना है, वह दिल्ली से आ रहे हैं। दिल्ली का नाम सुनते ही मेरा दिल जोरों से धड़कने लगा। दिल्ली मेरा घर। जब कस्टमर मेरे घर में आए, उनको देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। वह कोई और नहीं, मेरे पति थे। उस वक्त शायद मुझे उनसे मदद मांगनी चाहिए थी कि मुझे इस नरक से बचा लो। मेरे पति मुझे देखकर हैरान रह गए। मेरे पास आकर कहा, तुम यहाँ? मेरी आंखों के सामने एक साल तक का वह अत्याचार घूमने लगा। हर एक रात मेरी आत्मा का कत्ल हुआ। मेरे पास रखे चाकू को उठाया और सीधे उनके पेट में घुसा दिया। उनकी चीख निकल गई। यह सब ऐसे हुआ जैसे मैंने सपने में देखा था। आवाज़ सुनकर गंगूबाई और सारे लोग दौड़ कर आए। कमरे का नज़ारा देखकर उनके सिर पर मानो आसमान टूट पड़ा। गंगूबाई ने कहा, यह तूने क्या कर दिया? मैंने गंगूबाई से कहा, आज इसी शख्स के वजह से मैं इस नरक में फंसी हूँ। यह आदमी कोई और नहीं मेरे पति है। पुलिस को बुला लो, अब मैं और नहीं सह सकती। मैं जेल जाकर अपने कर्मों की सजा भुगतूंगी। मैंने उन लोगों को अपनी सारी कहानी बता दी। उन्हें तो मानो यकीन ही नहीं हुआ मेरी बातों पर। गंगूबाई ने कुछ तस्वीरें खींच ली और वह चाकू मेरे हाथ से ले लिया जिससे मैं अपने पति को मारा था। मुझे लगा वह लोग पुलिस को बुलाएंगे। गंगूबाई ने मुझे अपने पास बुलाकर कहा, अगर हम पुलिस बुलाएंगे तो हमारा सारा धंधा चौपट हो जाएगा। हम तेरे पति की लाश को ठिकाने लगा देंगे और तुझे यहाँ रखना भी खतरे से खाली नहीं होगा। कहीं पुलिस यहाँ पहुँच गई तो सारा किस्सा समझ आ जाएगा। मुझे लगा कहीं यह लोग मुझे मार तो नहीं डालना चाहते। उन्होंने कहा, हमारे पास तेरे खिलाफ सारे सबूत हैं, हम तुझे यहाँ से छोड़ देंगे, तू कहीं दूर चली जा और नए सिरे से ज़िंदगी शुरू कर। लेकिन याद रखना, अगर तू पुलिस के पास गई तो हमारे बारे में कुछ भी बताया तो सारे सबूत पुलिस को दे देंगे। उन्होंने मुझे कुछ पैसे दिए। उनके आदमी मुझे गाड़ी में बैठाया और कहा, हम तुम्हें स्टेशन छोड़ आएंगे।
रात की इन सारी चीज़ों से मैं इतनी थक चुकी थी कि मैं रास्ते में ही सो गई। और अब मुझे फिर से सपना आया, मैं ऊटी के पास किसी अनाथ आश्रम के बच्चों के साथ खेल रही हूँ। जब मेरी आँख खुली मुझे पता था कि अब मुझे कहाँ जाना है। पहली बार मैंने कुछ अच्छा सपना देखा था, बस मेरी मंजिल तक पहुँचना था। फिर क्या था, मैं सपने वाली जगह पर पहुँच गई। वहाँ मुझे काम भी मिल गया और बाकी की ज़िंदगी मैं वहीं पर गुजारी। पर मुझे इस बात का दुख हमेशा रहेगा कि मैंने अपने पति को मार डाला और एक साल तक इस नरक में अपनी ज़िंदगी गुजारी।